सो हे गाइस, अगर आप भी मेरी तरह Redmi Note 7 Pro के यूज़र हैं तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ निकल कर सामने आई है। यहाँ पर आप सभी को अपडेट मिल चुका है MIUI 12.0.0.2 का। काफ़ी बड़ा अपडेट है, टू पॉइंट वन जी बी का है। और यहाँ पर बेसिकली इसके अंदर जो है दो नए फीचर्स आप सभी को देखने को मिले हैं। पहला तो इसके अंदर में आपको android 10 का अपडेट देखने को मिल जाता है और दूसरा यहाँ पर आपको जुलाई का जो है सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और साथ ही साथ सिस्टम सिक्योरिटी पर भी इन्होंने काफ़ी ध्यान दिया है। तो ये तीन जो है मेन फीचर्स आप सभी को देखने को मिले हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि MIUI 12.0.0.2 का क्यू एफ जो कि android 10 को दर्शाता है और यहाँ पर I N जो है इंडिया को दर्शाता है और एक्स एम जो है इसका कोड है। और ये एक stable अपडेट है टू पॉइंट वन जी बी का। ये बड़ा अपडेट है क्योंकि इसके अंदर में आप लोगों को मिल जाता है android 10। अब मैं बात कर लेता हूँ कि ये अपडेट जो है आप लोगों को किस तरीके से मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये अपडेट उन्हीं लोगों को मिला है जिन लोगों ने जो है पैलेट बीटा टेस्टर के लिए अप्लाई किया था। उन सभी को इंडिया के अंदर में ये एक stable अपडेट देखने को मिल चुका है। खुशी की बात यह है दोस्तों कि, कि इंडिया के अंदर में जो है MIUI 12 जो है Redmi Note 7 Pro के अंदर में आना स्टार्ट हो चुका है। तो नॉर्मल यूजर्स को भी जो है काफ़ी ही जल्द देखने को मिल जाएगा। दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को एक लाइक कर दो, क्योंकि इससे रिलेटेड मैं जो है कोई भी नई अपडेट आती है तो आप लोगों को बताता रहता हूँ। पर फ्रेंड्स आप सभी को जो है android 10 का अपडेट्स देखने को मिल जाएगा Redmi Note 7 Pro के अंदर में, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ही जल्द जो है ये वाला अपडेट अगस्त के लास्ट में या अगस्त के थर्ड वीक में जो है आप सभी नॉर्मल यूज़र्स को भी ये देखने को मिल जाएगा। हालांकि मैंने डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दे रखी है तो आप वहां पर जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए जो है आपका बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए और आपके फ़ोन के अंदर में जो है, अ, ऑरेंज फॉक्स वगैरह इंस्टॉल होना चाहिए, टी डब्ल्यू आर पी, तो आप जो है इसे जो है इंस्टॉल कर पाएंगे अपने फ़ोन के अंदर में। सिंपली जो है पावर बटन और वॉल्यूम अप की को करके जो है स्लाइड करके आप जो है इसे इंस्टॉल कर पाएंगे अपने फ़ोन के अंदर में। लेकिन बूट लोडर जो है आपका अनलॉक होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसे इंस्टॉल कर पाएंगे। तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ही अच्छा अपडेट आप सभी के लिए मिला है, तो आप लोगों को काफ़ी ही जल्द मिल जाएगा। फिलहाल ये जो है बीटा में अपडेट मिला है और मेरे ख्याल से चार से पाँच सौ लोगों को ही ये अपडेट मिला है, क्योंकि जिन लोगों ने अप्लाई किया था सिर्फ उन्हीं लोगों को ये वाला अपडेट देखने को मिला है। तो मैं भी जो है इसे अपडेट कर लूँगा और उसके ऊपर एक फुल वीडियो भी आपको काफ़ी ही जल्द जो है मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगी। अभी जो है मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि मेरे डिवाइस में इलेवन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट जो है वन पॉइंट ज़ीरो का stable अपडेट है, टेन पॉइंट ज़ीरो का जो है stable अपडेट है। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ इलेवन पॉइंट है। लेकिन मैं जो है इसे custom recovery के द्वारा जो है काफ़ी जल्द डाउनलोड करके आप लोगों के लिए फुल फीचर्स वीडियो बना दूंगा और क्या-क्या नए फीचर्स उसके अंदर देखने को मिले हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।